लोकसभा चुनाव के मद्देनजर कांग्रेस पार्टी को बहुत बड़ा झटका लगने वाला है। दरअसल जिस नेता ने कांग्रेस की बागडोर बतौर मुख्यमंत्री कई सालों तक संभाल करके रखी थी, अब उसके बेटे ने ही कांग्रेस की चिंता बढ़ा दी है। कांग्रेस को यह झटका इसलिए भी खटकने वाला है क्योंकि ये कांग्रेस से इकलौता ऐसा नेता है जो उस राज्य से लोकसभा सदस्य है और दूसरा कोई भी ऐसा नेता नहीं है। तो जाहिर तौर पर कांग्रेस पार्टी में खलबली मची हुई है। और सबसे ज्यादा दिलचस्प बात यह है कि वो कट्टर कांग्रेसी परिवार से ताल्लुक रखता है। मसलन इसके बारे में हम चर्चा करेंगे और इसके अलावा Supreme Court से एक बहुत बड़ी खबर आ रही है। Supreme Court ने बड़ा आदेश देकर के हिंदुओं को चौंका दिया है। दरअसल mathura Shahi Idgah पर Supreme Court का बहुत बड़ा आदेश जारी हुआ है, जिसके बारे में हम इस रिपोर्ट में विस्तार से जानेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे विनम्र निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। देखते रहिए मुद्दा गरम है। सबसे पहले बात कर लेते हैं Supreme Court के बड़े फैसले की। Supreme Court की तरफ से हिंदू पक्ष का बड़ा झटका लगा है। मथुरा में मौजूद Shahi Idgah का सर्वे अब नहीं किया जाएगा। Supreme Court ने आज उत्तर प्रदेश के मथुरा में सत्रहवीं सदी की Shahi Idgah मस्जिद का सर्वे करने के लिए एक आयुक्त नियुक्त करने के इलाहाबाद हाईकोर्ट के आदेश पर सीधे तौर पर रोक लगा दी है। इससे पहले हाईकोर्ट ने वाराणसी में ज्ञानवापी मस्जिद में किए गए सर्वे की तर्ज पर अदालत की तरफ से नियुक्त किए गए अधिवक्ता आयुक्त द्वारा सर्वे को मंजूरी दी थी। हिंदू संगठनों ने दावा किया था कि मस्जिद भगवान कृष्ण के जन्म स्थान पर बनाई गई थी और सर्वेक्षण की मांग की गई थी। इस मांग को पिछले साल दिसंबर में एक स्थानीय अदालत ने स्वीकार कर लिया था, लेकिन मुस्लिम पक्ष ने हाई कोर्ट में आपत्ति दायर की थी। हिंदू पक्ष ने मथुरा की एक अदालत में याचिका दायर करके विवादित विवादित तेरह दशमलव तीन सात एकड़ भूमि के पूर्ण स्वामित्व की मांग की थी, जिसमें से दावा किया गया था कि सदियों पुरानी मस्जिद का निर्माण कटरा केशव देव मंदिर को तोड़ करके किया गया था। उन्होंने इल्जाम लगाया कि ये मुगल सम्राट औरंगजेब ने यह आदेश दिया था। सबूत के तौर पर याचिकाकर्ताओं का दावा है कि मस्जिद की कुछ दीवारों पर कमल की नक्काशी मौजूद है। इसके साथ ही कथित तौर पर शेषनाग की आकृतियां भी मौजूद हैं, जो कि हिंदू पौराणिक कथाओं से कथाओं में सांप के देवता हैं। उन्होंने तर्क दिया था कि इससे पता चलता है कि मस्जिद मंदिर के ऊपर बनाई गई थी। मुस्लिम पक्ष ने पहले उन्नीस सौ इक्यानवे के पूजा स्थल अधिनियम का हवाला देते हुए याचिका को खारिज करने की मांग की थी, जो किसी भी पूजा स्थल की धार्मिक स्थिति को पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस की तरह बनाए रखता है। तो Supreme Court ने बहुत बड़ा झटका दिया हिंदू पक्ष को और सर्वे के फैसले को जो कि हाईकोर्ट की तरफ से दिया गया था उसे अब पूरी तरीके से रोक दिया है। अब रुक कर लेते हैं अगली बड़ी खबर का। कांग्रेस पार्टी में पिछले कुछ सालों से युवा नेता पाला बदलते नजर आ रहे हैं। हाल ही में महाराष्ट्र में कांग्रेस को बड़ा झटका लगा था। पार्टी के युवा और प्रमुख नेता मिलिंद देवड़ा ने पार्टी को अलविदा कह दिया था। वहीं अब अटकलों का बाजार गर्म है कि मध्य प्रदेश से भी कांग्रेस को बहुत बड़ा झटका लगने वाला है। चर्चा है कि मध्य प्रदेश के दिग्गज नेता और पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ और उनके बेटे नकुलनाथ पाला बदल करके भाजपा में प्रवेश करने की योजना बना रहे हैं। आपको बता दें कि नकुलनाथ मध्य प्रदेश में कांग्रेस के एकमात्र लोकसभा सदस्य हैं। पार्टी के एक अंदरूनी सूत्र ने दावा किया है कि पार्टी के भीतर ऐसी चर्चाएं हैं कि उनकी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ में तारीखें तय हो चुकी हैं, लेकिन फिलहाल ये सिर्फ चर्चाएं हैं, ऐसी कोई ठोस बात सामने नहीं आई है जिसके ये संकेत मिले कि वो पार्टी छोड़ने की योजना बना रहे हैं। इसके अलावा जमीन पर ऐसा नहीं दिख रहा है कि जिससे ये लगे कि वो पार्टी से बाहर हो सकते हैं। इस मामले में कमलनाथ के बहुत ही करीबी नेताओं का सुझाव है कि वो एआईसीसी प्रवक्ता आलोक वर्मा ही थे जिन्होंने मीडिया चैनलों पर कमलनाथ के खिलाफ संदेह का बीज बोया था। उन्होंने कहा कि जब से कांग्रेस मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव हार गई है, वो कमलनाथ के खिलाफ लगातार बयानबाजी करते हुए नजर आ रहे हैं, सिगुफा छोड़ते हुए नजर आ रहे हैं। कमलनाथ के करीबी एक कांग्रेस पदाधिकारी ने कहा कि आला कमान को शर्मा के खिलाफ में कार्रवाई करनी चाहिए थी। अपने खुले आरोपों के कारण नाथ दुखी हैं। इसके अलावा भी नेताओं के एक वर्ग का कहना है, चूंकि नकुल नाथ का छिंदवाड़ा लोकसभा क्षेत्र में मजबूत प्रभाव है, इसलिए वो ऐसे व्यक्ति हो सकते हैं जो उसी तरह पार्टी छोड़ सकते हैं। वहीं एक नेता ने कहा कि कमलनाथ बूढ़े हैं और अगर वो पार्टी छोड़ते हैं तो वो अपने लिए काम करने वाले मुस्लिम कैडर को खो देंगे और जनता से भरोसा भी पूरी तरीके से उठ जाएगा, क्योंकि उनकी पहचान हमेशा से ही कांग्रेस से जुड़ी रही है और इंदिरा गांधी भी उन्हें अपना तीसरा बेटा कहती रही थी, जिससे उन्हें कांग्रेस नेताओं के बीच काफी स्नेह मिला। अगर वो चले गए तो उनका राजनीतिक जीवन एक झटके में खत्म हो सकता है। लेकिन अगर कमलनाथ के बेटे नकुलनाथ bjp में जाते हैं तो ये बस वो बेहतर विकल्प तलाश रहे होंगे, क्योंकि कांग्रेस दिन ब दिन अपनी ताकत खोती जा रही है। कांग्रेस के जो तमाम कद्दावर नेता हैं वो खुद इस बात से सहमत हैं कि कांग्रेस आए दिन जो है अपनी ताकत खोती जा रही है। अब इसका जो श्रेय है वो उच्च नेतृत्व को जाना चाहिए या फिर जमीनी तौर पर जो कार्यकर्ता काम कर रहे हैं उनको इसका श्रेय दिया जाना चाहिए। जाहिर तौर पर rahul gandhi या फिर sonia gandhi नाकामियों को तो जो उनकी भी नाकामियां नाकामियां हैं उनको कभी भी एक्सेप्ट नहीं करते हैं, तो जाहिर तौर पर कार्यकर्ताओं के ऊपर ही ठीकरा फोड़ा जाएगा। लेकिन कमलनाथ के बेटे नुकुल नाथ ने जाहिर तौर पर कांग्रेस पार्टी की चिंता बढ़ा करके रख दी है। लोकसभा चुनाव की तारीखें सर पर आ चुकी हैं। कांग्रेस पार्टी रीजनल पॉलिटिकल पार्टियों के सामने कहीं ना कहीं धूम हिलाती हुई दिखाई दे रही है। जो रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो कांग्रेस पार्टी को ज्यादा भाव भी नहीं दे रही। चारों तरफ से उसके ऊपर दबाव बनाया जा रहा है। जब भी बात सीट शेयरिंग को लेकर के आती है किसी भी राज्य में, वहां पर रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज भी कांग्रेस पर हावी हो जाती हैं और अपनी मनमर्जी से सीटों का एक हिस्सा सामने रख देते हैं कि कांग्रेस पार्टी को इतनी सीटों पर चुनाव लड़ना हो तो लड़े, हम ये सीटें देने वाले नहीं हैं। यहां पर चाहे अरविंद केजरीवाल का जिक्र किया जाए, पंजाब से लेकर के दिल्ली तक अरविंद केजरीवाल लगातार मनमानी कर रहे हैं। अरविंद केजरीवाल ने अपनी सीटें पहले से तय कर रखी हैं। ममता बनर्जी पश्चिम बंगाल में कांग्रेस पार्टी को कुछ ज्यादा भाव दे नहीं रही, वो भी लगातार अपनी सीटों पर अडिग बनी हुई है और महज एक सीट देना चाहती है कांग्रेस पार्टी को, जहां पर फिलहाल कांग्रेस का ही सांसद है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश में बात वहीं पर आकर के ठन जाती है। मायावती ने भी ठेंगा दिखा दिया है। अखिलेश यादव अपने सीटों को लेकर के बहुत ही ज्यादा आतुर दिखाई दे रहे हैं। बिहार में आपको पता है नीतीश कुमार बनाम ते, तेजस्वी यादव और उनका लालू परिवार पूरा बनाम कांग्रेस पार्टी में किस तरीके की जंग छिड़ी हुई है। तो जाहिर तौर पर मध्य प्रदेश में अब इस तरीके की खबर आना, जो कांग्रेस पार्टी से इकलौता एक सांसद है वो भी अगर पार्टी को अलविदा कहने की योजना बना रहा है और इस तरीके की खबरें सामने आ रही हैं कि नकुल नाथ ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ में मिलकर के पूरी साठगांठ तय कर ली है, तारीखों का जो है चुनाव हो चुका है कि कब उन्हें भाजपा की सदस्यता ग्रहण करनी है। तो जाहिर तौर पर यह कांग्रेस पार्टी के लिए बहुत ही ज्यादा चिंता का विषय है। बहरहाल इस पूरे के पूरे प्रकरण को लेकर के आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड बने बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जैसे ही मैं कोई नया अपडेट लेकर के आऊं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिले।